अस्सलाम वालेकुम viewers, question number two part number seven solve करेंगे। Twenty five x five y raise to nine plus fifteen x raise to nine y raise to six by five x square y five. तो हम फर्स्ट एक्सप्रेशन को एज अ न्यूमरेटर लिख लिया और सेकंड एक्सप्रेशन को as a denominator means fraction बना लिया हमने। तो अब twenty five x cube y nine को सेपरेटली हम डिवाइड करेंगे, five x square y five इन दोनों का सेपरेट फ्रैक्शन बना लेंगे और fifteen x nine o y six over five x square y five का सेपरेट फ्रैक्शन लिख लेंगे हम। तो फाइव को ट्वेंटी फाइव पे डिवाइड करें तो हमारे पास फाइव आ जाता है। एक्स फाइव में से ये एक्स टू जो है वो माइनस हो जाएगा क्योंकि डिवाइड हो रहे हैं तो इनकी पावर्स सब्ट्रैक्ट होंगी। वाई नाइन में से फाइव माइनस हो जाएगा क्योंकि ये भी डिवाइड हो रही हैं, सेम वेरिएबल है तो इनकी पावर्स भी सब्ट्रैक्ट हो जाएंगी। प्लस थ्री, फाइव को फिफ्टीन पे डिवाइड करेंगे तो थ्री आ जाता है हमारे पास। एक्स नाइन में से टू माइनस करेंगे क्योंकि सेम वेरिएबल डिवाइड हो रहे हैं और इनकी पावर सब्ट्रैक्ट हो जाएंगी तो सिक्स में से फाइव माइनस कर देंगे, y raise to six minus five आएगा। तो नेक्स्ट हमारे पास ये आ जाता है, फाइव में से टू माइनस करें तो थ्री, फोर में नाइन में से फाइव माइनस करें तो फोर आ जाता है, थ्री नाइन में से टू माइनस करें तो सेवन, एट में से फाइव माइनस करें तो सिक्स में से फाइव माइनस करें तो वन। तो हमारे पास ये एक्सप्रेशन आ गई डिवाइड होने के बाद। अब इसका लास्ट पार्ट है क्वेश्चन नंबर टू का, eight part, twenty one a five b five plus fourteen a four b cube plus seven a square b square divided by seven a square b square. तो हमने फर्स्ट एक्सप्रेशन को as a numerator and second expression को as a denominator write down कर लिया। तो हम सेपरेट सेपरेट फ्रैक्शंस बनाएंगे। Twenty one a five b five over seven a square b square का एक सेपरेट फ्रैक्शन बन जाएगा। Fourteen a four b cube और seven a square b square का सेपरेट फ्रैक्शन बनेगा और seven a square b square का over seven a square b square का सेपरेट फ्रैक्शन बन जाएगा। अब सेवन को ट्वेंटी वन पे डिवाइड करें तो थ्री आ जाता है, तो हमने वो थ्री लिख लिया। ए रेज टू फाइव है और नीचे ए रेज टू टू है, तो ये दोनों पावर जो है वो सब्ट्रैक्ट होंगी क्योंकि सेम वेरिएबल डिवाइड हो रहे हैं, तो फाइव माइनस टू आ जाएगा। B raise to five minus two आ जाएगा, प्लस सेवन को फोर्टीन पे डिवाइड करें तो हमारे पास टू आ जाता है, तो वो टू राइट डाउन कर लिया हमने। ए फोर में से ए टू जो है वो माइनस हो जाएगा, ऐसे ही बी थ्री में से बी टू माइनस हो जाएगा। सेवन सेवन से कट होगा और ए टू में से माइनस होगा ए टू और बी टू में से बी टू माइनस हो जाएगा। तो यहाँ हमारे पास फाइव में से टू माइनस करें तो थ्री आ जाता है। ऐसे ही हम b raise to five minus से टू माइनस करें तो बी रेज टू थ्री आ जाता है। Two as it is, four a raise to four में से टू माइनस करें तो ए रेज टू टू आ जाता है और बी रेज टू थ्री।
टू बी आ जाएगा और a raise to two minus two a raise to zero आ जाएगा और b raise to two minus two b raise to zero आ जाएगा और a raise to zero b raise to zero जो है हमारे पास वो वन के इक्वल हो जाएगा। तो बाकी सारी टर्म्स जो हैं हम एज it is लिख देंगे। तो आज की इस वीडियो के लिए इतने। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ और वीडियो देखते रहें। अगर पसंद आए तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, चैनल बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।